दोस्तों, इस वीडियो में जो मैं बात करने वाला हूँ वो करने वाला हूँ जो कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्रीज़ हैं, कंपनीज़ हैं, L N T, M, Gammon, Afcons, कोई भी कंपनी है, कोई भी फ्रेशर है, एक साल का एक्सपीरियंस है जिसको छः महीने का या दो साल का एक्सपीरियंस है, वो किसी इंजीनियर से क्या डिमांड करती है, क्या पूछती है। मतलब किसी इंटरव्यू में अगर आप बैठोगे तो आपसे पूछेगी क्या। देखो द, कोई 10 से 11 चीज़ें होती है जिसके रिलेटेड आंसर पूछे जाते हैं, क्वेश्चन पूछे जाते हैं आपसे। ड्राइंग के रिलेटेड एक होता है कि ड्राइंग के बारे में आपसे पूछा जाएगा, कोई स्ट्रक्चरल ड्राइंग हो गई या आर्किटेक्चरल ड्राइंग हो गई, उसके बारे में पूछा जाएगा। जहाँ बीबीएस भी होती है, मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़, बीबीएस से काफ़ी क्वेश्चन आते हैं। बार बेंडिंग शेड्यूल आपको आता है या बनाया है आपने, ये सब चीज़ें आती हैं। फिर कि लेबर को आपसे पूछा जाएगा कि लेबर को अगर मतलब एक लगा लो एक टास्क दिया जाता है, लगा लो यहाँ कंक्रीट हो रहा है, एक एम क्यूब कंक्रीट है, कितने लेबर चाहिए, लेबर के बारे में कितनी लेबर लगानी होती है, वो अलॉटिंग का आपसे पूछा जा सकता है। सुपरविजन कैसे करनी होती है, ये क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। जो स्केड्यूल होता है, मटेरियल कितना लगा, कितना अवेलेबल है साइट पे, उसका जो क्वांटिटी सर्वे करना होता है, वो आपसे इंटरव्यू में क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। फिर जो लाइन लेवल, जो हम बात करें, जो लेआउट किया जाता है, उसके रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि फुटिंग का लेआउट करना है, कैसे करोगे, ये चीज़ें पूछी जाएंगी। फिर स्केड्यूल जो होता है कि पूरे आप बताइए कि एक हमें घर बनाना है, कैसे किस हिसाब से स्केड्यूल रहेगा, ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं। चेकलिस्ट में से क्वेश्चन पूछे लिए जाएंगे कि स्लैब को चेक करेंगे, स्टील उसका क्या क्या देखना होता है, कॉलम का देखना क्या होता है, ये सब चीज़ें। फिर जो भी इक्विपमेंट क्या क्या साइट पे चाहिए होता है, कंक्रीटिंग के दौरान दौरान आपको क्या होना चाहिए साइट पे, वो आपसे पूछा जा सकता है। फिर क्यूरिंग के बारे में पूछा जा सकता है, लाइसनिंग और स्टेक होल्डर मैनेजमेंट के बारे में आपसे पूछा जाता है। तो इसी के रिलेटेड मोस्टली आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे अगर आप फ्रेशर हो, एक साल का एक्सपीरियंस है या दो साल का एक्सपीरियंस है, तो इसके रिलेटेड आपके पास क्वेश्चन आने वाले हैं। तो जो भी मैंने इंटरव्यू में क्वेश्चन पूछे जाते हैं या स्किल चाहिए, वो इस Internship में आपको मिलने वाले हैं कंप्लीट। देखो ये सब स्किल मैंने आपको बताया, ये ये पूछी जाएंगी किसी भी इंटरव्यू में, और साथ में पांच फ्री कोर्सेज मिलने वाले हैं। कितने? Five free courses, seventy five days की Internship रहने वाली है और आज का ऑफर है वन ट्रिपल नाइन में ये मिलेगा। कितना? वन ट्रिपल नाइन में। लेकिन पहले दस बच्चों को सिर्फ हम कितने में देंगे, वो देंगे वन वन नाइन नाइन में, सिर्फ वन वन नाइन नाइन में देने वाले हैं। इससे अच्छा मौका आपको नहीं मिलने वाला है। फ्री कोर्सेज मिलेंगे और जो स्केड्यूल आपका रहेगा, आप स्केड्यूल सामने देख रहे हो, मैं दिखा देता हूँ। बाकी देखो स्किल अगर आपके पास ये स्किल है तो लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन स्किल नहीं है या जॉब नहीं मिल रही है तो इससे अच्छा आपसे मौका नहीं मिलेगा, क्योंकि इसमें बेसिक एक अच्छे प्राइस में आपको सीखने को मिल रहा है। इसमें आपको कंप्लीट ए टू जेड, आपको complete site engineer course, quantity estimation, BBS costing, drawing reading के knowledge, advance site engineer course, advance practical aspects of construction, advance drawing reading course, interview preparation, basic AutoCAD, ये सब चीज़ें लाइफ टाइम असेस के साथ मिल रहा है। टोटल 150 और 150 घंटे का कंटेंट मिल रहा है आपको कितने में, सिर्फ बारह सौ रुपये में। पहले दस बच्चों को ये मिलेगा, बाकी दो हज़ार रुपये में मिलेगा। और ये आपको करवाने वाला है सिविल ब्रेन इंस्टीट्यूट अनएडमी पे भी ये करवाते हैं अक्षय कमल जी, और रिव्यूज़ काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं, काफ़ी टाइम से बच्चों को सिखा रहे हैं। और देखो रिव्यू सामने देख रहे हो, पाँच की रेटिंग है, अप्रैल बीस का रिव्यू है, अप्रैल एक का रिव्यू है। Nice one explaining civil engineering this virtual platform is not easy, thanks to Akshay sir. और अक्षय कमल जी की हम बात करें, खुद B B E civil engineer है, एम टेक की हुई है, 4.7 की रेटिंग है और बत्तीस हज़ार छः बच्चों को अभी तक पढ़ा चुके हैं। 190 कंट्री से, 180 कंट्री से इनके कोर्सेज लिए जाते हैं, India, United State, Nigeria, Pakistan, Turkey, हर जगह से इनके कोर्स लिए जाते हैं। सामने प्रतीक जी का आप देख रहे हो रिव्यू काफ़ी अच्छा है। Initially I was not a level to do and site related work by myself, but no I have good knowledge about my field. वही चीज़ है, देखो आप डिग्री डिप्लोमा में कुछ नॉलेज नहीं होगा ना आपको, लेकिन ये जो Internship है 75 डेज में, ये आपको पूरा एक्सपोजर दे देगी कि बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन में आपको करना क्या होता है, करना क्या है, और इंटरव्यू क्लियर करने में आपकी हेल्प करेगी। काफ़ी बच्चों के इंटरव्यू क्लियर भी हुए हैं, एल एन टी के या गैमन के, एफकॉन के, काफ़ी बच्चों के क्लियर हुए हैं। देखो डे वन टू टेन आप सीख सकते हो। देखो आपको ये रिकॉर्डेड वीडियोस मिल जाएंगी, लेकिन आप स्केड्यूल के हिसाब से चलो, आप सीखते जाओ पूरा डे एक से दस तक आप बेसिक का साइड नॉलेज, और आपको पिक्स मिलेंगी सर, जैसे आप पिक्स देख रहे हो, वीडियोस मिलेंगी, उनकी हेल्प से आपको ऐसा लगे कि आप साइड पे बैठ के सीख रहे हो। डे वन टू टेन आपका बेसिक साइड नॉलेज, ये सामने आप देख रहे हो, पूरा साइड का आपको बताया जाएगा। Eleven to eighteen sub structure, super structure की एक्टिविटीज़ जो रहेंगी उसका नॉलेज आपको दिया जाएगा। इससे अच्छा वो ये मौका नहीं है आपके पास। फिर आपको कंप्लीट अक्यूरिंग फुटिंग का उसके मतलब पूरे टेबल्स I S code के हेल्प से पूरा। फिर आप सुपर स्ट्रक्चर और सुपर स्ट्रक्चर की एक्टिविटीज़ देखते हो, यहाँ कॉलम के बारे में कैसे बाइंडिंग की जाता है, फुटिंग कैसे बाइंड किया जाता है, कवर कितना प्रोवाइड करना है। फिर आपको स्लम टेस्ट के बारे में देखो, स्लैब का पूरी detail, one way two way slab, hawking के बारे में पूरा बताया जाएगा। फिर डे ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव के टेस्ट जो भी होते हैं, कंप्लीट इंटीरियर वर्क के बारे में कैसे उसकी चेकलिस्ट, कैसे उसको करना होता है, कंप्लीट इसमें से जो भी इंटरव्यू क्वेश्चन होंगे वो आपके निकल आएंगे। पूरी फॉल सीलिंग के बारे में, इंटीरियर का पूरा बताएंगे। ये देखो पूरा आपको कंप्लीट बताने वाले हैं जो आपको साइट पे काम आएगा। फिर उसके बाद ड्राइंग रीडिंग के बारे में, एक्सकेवेशन के बारे में, पीसीसी के बारे में, concrete quantity, shuttering, footing, back filling quantity, हर चीज़ का आपको नॉलेज मिलने वाला है। ये देखो सामने एक्सेल शीट्स रहती हैं ऐसी, जिनके हेल्प से ये एक्सेल शीट्स आपको दी भी जाएंगी, अगर आपको चाहिए होंगी वो आपको हेल्प करेंगी। फिर फिर प्लिंथ बीम की शटरिंग कैसे करते हैं, कॉलम की शटरिंग है, उनका कंक्रीट क्वांटिटी कैसे निकालते हैं, पूरी एक्सेल शीट्स हैं ये सामने आप देख रहे हो। उनका रेट एनालिसिस कैसे करते हैं, तो पूरा आप इजीली कर सकते हो, कोई दिक्कत उसमें आपको नहीं आने वाली है। ये देखो ये पूरा कंप्लीट जो टैंक वॉल होती है, स्लैब है, उसकी थिकनेस, उसकी शटरिंग, कितना बैक सीमेंट लगेगा, lintel concrete, pedestal shuttering concrete, ये सब चीज़ें आपको सिखाई जाने वाली है। देखो इसमें आपको जी वन प्लस का House, जी प्लस थ्री का, ये पूरा देखो, ये पूरी डिटेल, ये ड्राइंग्स आपके पास रहेंगी। फिर हम बात करते हैं डे फिफ्टी वन से सिक्सटी तक आप रेजिडेंशियल बिल्डिंग की ड्राइंग देखना, फिर आप day sixty to seventy building drawing, फिर रेजिडेंशियल की फुटिंग की, ये देखो ये सामने पूरे बीम की डिटेल, फुटिंग की डिटेल, ये पूरी ड्राइंग्स आपको समझाई जाएंगी, दी नहीं जाएंगे, सिर्फ समझाएंगे आपको पूरा कि कैसे कैसे करना होता है। फिर रिव्यूज़ देखो, हमको रिव्यूज़ से आइडिया लग जाता है। Thank you sir for this course, it is very useful for freshers. Reviews काफ़ी अच्छे हैं। और ये जो जिनका आप सामने रिव्यू देख रहे हो, ये टाटा प्रोजेक्ट में काम करते हैं और चार साल का खुद का एक्सपीरियंस था। स्टिल उन्होंने कहा कि हमें अच्छा आपका कोर्स लगा, काफ़ी चीज़ें सीखे। तो मतलब ये फ्रेशर एक साल का एक्सपीरियंस, दो साल का, तीन साल का, तो सब ले सकते हैं, सिर्फ फ्रेशर या स्टूडेंट के लिए कोर्सेज नहीं है। तो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ ये मैं आपको बता रहा हूँ। तो अभी हम सामने देखते हैं इस जो रिव्यूज़ हैं, क्यों रिव्यूज़ में सबसे ज़्यादा आपको दिखा रहा हूँ, क्योंकि रिव्यूज़ से आइडिया लग जाता है कोर्स क्या है, क्योंकि अंदर तो जो कोर्स होगा वो तो आपको डेमो यहाँ नहीं मिल रहा है, लेकिन रिव्यूज़ आपके लिए वो डेमो है, वो सब चीज़ें बता रहे हैं। चार दिन पहले ये रिव्यू आया, एक हफ्ते पहले ये रिव्यू आया, दो मंथ पहले ये रिव्यू आया, this course help me for securing my job as a site engineer, ये सब चीज़ें। इनकी एल एन टी में जॉब लगी थी जब इन्होंने कोर्स लिया, उनको कंग्रेचुलेट कर देते हैं नसीम जी को। तो ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट होती है। सामने आप देख रहे हो एडवांस ड्राइंग रीडिंग कोर्स जो होगा उसका सिलेबस क्या रहेगा, आप सिलेबस भी देख सकते हो पूरा। देखो पूरा मेंशन है कि आपको पूरा बताने वाले हैं, बिल्टअप एरिया, ये सब चीज़ें आपको क्लियर होंगी इसमें से। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है कि आपको पूरा मेंशन किया जा रहा है यहाँ। फिर हम यहाँ देखते हैं जिसमें I S four five six पूरा जो आपको साइट पे जाके या इंटरव्यू में काम आएगा वो बताया जाएगा। फिर यहाँ पे मेल्स देख रहे हैं, हर जगह से इनको रिव्यूज़ मिल रहे हैं। फिर और भी कोर्सेज काफ़ी हैं इनके वेबसाइट पे, इनकी ऐप पे, इनकी ऐप को ज़रूर डाउनलोड करना क्योंकि वहाँ सब कोर्सेज आपको मिल जाएंगे, उनकी पूरी डिटेल सामने आप देख रहे हो। ये कोर्सेज भी आपको इनकी ऐप में मिल जाएंगे, उसका भी डिस्क्रिप्शन में लिंक रहेगा। अगर आपको ये Internship नहीं लेनी है, बाकी भी आपके लिए अवेलेबल है कि आपको जो साइट इंजीनियर कोर्स अलग से लेना है वो भी आपको मिलेगा, सब कुछ। तो इसके लिए आपको क्या करना है, ऐप को डाउनलोड करना पड़ेगा, download civil brain app, description में लिंक रहेगा। और ये 75 डेज़ की Internship के साथ आपको पांच कोर्सेज फ्री में मिलेंगे। तो ये रही 75 डेज़ की Internship और ये रहे फ्री कोर्स, तो ये आप ले सकते हो। उसका मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल देता हूँ, ऐप को डाउनलोड करो और जल्दी से जल्दी अप्लाई कर लो, क्योंकि लिमिटेड बच्चों को बारह सौ में मिलेगा, बाकी को दो हज़ार में। Thank you guys.